omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं पंद्रह अगस्त के ईश्वर वरदान की। आप सबको स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। लेकिन स्वतंत्रता हम तब पाएंगे जब हम अपने अंदर के क्रोध, अहंकार, अभिमान, घृणा, नफरत, ईर्ष्या, ये सारी चीज़ें जो द्वेष वेश हैं सब जो अंदर भरे हुए हैं मन के अंदर वायरस की तरह, उन वायरसों से जब हम मुक्त हो पाएंगे तो हमारा सॉफ्टवेयर बोले या सिस्टम बोले बहुत परफेक्ट चलेगा। और उस कारण से हम जो इंडिविजुअल प्रोग्राम्स हैं, सौ प्लस करोड़ की जो आबादी है, और हर एक का अगर वो सॉफ्टवेयर क्लीन हो जाए तो जाके कहेंगे कि हाँ, भारत सच्ची में स्वतंत्र हो चुका है। लेकिन परमपिता परमात्मा उस कार्य को ऑलरेडी करना शुरू कर चुके हैं और उसी के हिसाब से आज हम परमात्मा के वरदान को समझेंगे। और परमात्मा जिसमें कहते हैं कि बाप के डायरेक्शन प्रमाण सेवा समझ हर कार्य करने वाले सदा अथक और बन्धन्मुक्त भव। कि अगर हम हर कार्य को अगर हम सेवा समझें, ये ना समझे कि मेवा क्या मिलेगा उससे वो करके, जिसमें कि लोभ आ जाता है, अभिमान आता है, उसमें अटैचमेंट आ जाती है, मोह आता है कि मैंने ये करा देखा, मैंने ये करके दिखाया था, तो फिर ऑटोमेटिकली हमारे अंदर वो नेगेटिव भावनाएं नहीं आती हैं। तो बाबा कहते हैं, परमात्मा कहते हैं, प्रवृत्ति को सेवा समझकर संभालो। प्रवृत्ति मतलब फैमिली को, फैमिली हस्बैंड वाइफ हैं, बच्चे हैं, उसको सेवा समझकर संभालो, बोझ नहीं, बंधन समझकर नहीं कि क्या करें, कहाँ पल्ले पड़ गए ये लोग, कहाँ से फंस गया हूँ मैं, फंस गई हूँ मैं यहाँ पर, ये मेरे साथ कहाँ से आ गए। परमात्मा कहते हैं ये हैवीपन जो है ना, भारीपन लेकर के आप कोई भी चीज़ को आगे आप सफलतापूर्वक कर नहीं सकते हो। तो इसको आप सेवा समझ के करो कि हाँ, मैं इन आत्मा की सेवा कर रही हूँ, बस ये कर रहा हूँ, यही मेरा फ़र्ज़ है और कुछ नहीं है, मुझे इनसे कुछ और इच्छा नहीं। Because हम जब सेवा करते हैं हम देते हैं, हम कुछ लेते नहीं हैं। देने वाला परमात्मा है, तो हमें इंसान से कुछ लेना नहीं। अगर हम इंसान से मांगना शुरू कर देंगे कुछ करके, तो फिर परमात्मा कहते हैं फिर तो मुझसे तुम वंचित हो गए मुझसे कुछ पाने के। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं बाप ने डायरेक्शन दिया है, योग से हिसाब किताब चुकतू करो, कि परमात्मा से कनेक्शन करके हिसाब किताब चुक्त करो, कि जो हमारे हिसाब किताब है उनको चुक्त करो कि मुझे इंसान से कुछ शक्ति, शांति, इच्छाएं नहीं है, मुझे परमात्मा से सुख शांति मिल रहा है बस, मुझे इंसान से कोई सुख शांति की इच्छा नहीं है। यह तो मालूम है कि वह बंधन है, लेकिन घड़ी घड़ी कहने व सोचने से और भी कड़ा बंधन हो जाता है ना। कुछ लोग कहते हैं brahmakumaris जाकर क्या करें, फंसे हुए हैं, ऐसे बंधन में फंस गए हैं, क्या करें, कहाँ से आ गए, कहाँ शादी होगी मेरी, कहाँ कैसे बच्चे पैदा हो गए। तो घड़ी घड़ी परमात्मा कहते हैं इस चीज़ को बार बार कहना कि हाँ देखो शिव बाबा ने कहा है, परमात्मा ने कहा है, बंधन है, बंधन है, बंधन है, बंधन है, कलयुग में सब जगह बंधन है। तो उसको हम कभी कभी इतना हम नेगेटिव बना देते हैं बोल बोल के कि वो हमारे ऊपर हावी होता है।
तो मतलब और अंत घड़ी में अगर बंधन ही याद रहा तो गर्भ जेल में जाना पड़ेगा। अगर शरीर छोड़ते अगर हमें बंधन याद है, बंधन मतलब कि हमने इतना उसको अपने मन के अंदर प्रोग्राम कर दिया कि ये बच्चे बंधन हैं, ये पति बंधन है, पत्नी बंधन है, ये भाई बंधन है, तो परमात्मा कहते हैं जब शरीर छोड़ोगे तो फिर कौन याद आएगा? मैं तो याद नहीं आने वाला आपको। वो बंधन जिसको आपने इतना बड़ा हवा बना दिया है, बड़ा बना दिया है, वही आपको याद आएगा। इसलिए वो प्रैक्टिस मत करो, वो रटो मत। इसलिए कभी भी अपने से तंग नहीं हो, अपने आप से कभी तंग नहीं हो, फंसो भी नहीं और मजबूर भी ना हो। कैसे फंसते हैं हम? बार बार किसी चीज़ को स्मृति में लाएं, क्या है भाई, क्यों हो रहा है मेरे साथ, क्यों हो रहा है, ये लोग ऐसे क्यों हैं, तो हम बंधन में फंस जाते हैं। तो हमें सोल्यूशन नहीं दिखता, सामने होता है सोल्यूशन हमारे बिल्कुल आंखों के आगे आगे, लेकिन हमें वो दिखता ही नहीं है। हम उनकी तरफ से सोचना शुरू कर देते हैं कि वो मुझसे ये चाहते हैं तो उसका मैं क्या प्रॉब्लम नहीं करूँ, लेकिन वो बंधन के बंधन में डालने वाले सोल्यूशंस हैं उनके। वो आपका नज़रिया ही चेंज करना चाहते हैं, आपकी दृष्टिकोण ही चेंज कर देंगे, आपकी डायरेक्शन ऑफ थिंकिंग चेंज कर देंगे। इसलिए परमात्मा कहते हैं उनकी तरफ मत फोकस करो, फोकस करो कि मुझे सेवा करनी है, मुझे अपना फोकस करना है, मुझे काम करना है ये। तो सॉल्यूशंस दिखने शुरू हो जाएंगे। खेल खेल में हर कार्य करते चलो तो अथक भी रहेंगे और बंधन मुक्त भी बनते जाएंगे। हर चीज़ को खेल खेल समझो, ये खेल है, ये खेल में हार जीत होती रहती है। मुझे ये खेल खेलना है, मुझे औरों की सेवा करनी है, मुझे औरों को आगे बढ़ाना है, बस मुझे सही मार्ग पर चलना है, मुझे और कुछ पता नहीं है। तो ये खेल है, खेलते चलना है, चाहे दूसरे चले या ना चले, लेकिन मुझे औरों की सेवा करते हुए आगे बढ़ते चलना है, बस। बाकी दुनिया मेरे बारे में जो सोचना है सोचे, मुझे उसने क्या बोला, क्यों बोला, कैसे बोला, कहाँ बोला, किसको बोला, इन चीज़ों में पड़ना ही नहीं। मुझे अपनी लाइफ को सिंपल रखना है, हल्का रहना मुझे, बस यही खेल है। इस खेल में आप चलते चलो, because जब आप खेल खेलते हो, कोई गेम खेलते हो, तो आजू बाजू इतना नहीं देखते, आप टारगेट पर देखते हो, है ना। तो आजू बाजू वाले जो आते हैं उनसे आप बचते हुए निकलते हो, बचते हुए निकलते हो आप। तो यही वो खेल है जिसमें हमें अपने टारगेट के ऊपर फोकस करना, हमें करना क्या है, हमें सेवा करने के लिए बोला परमात्मा, हर कार्य को सेवा समझो और सेवा करते चलो, तो वो खेल समझा जाएगा। इसको और गहराई से समझना अगर आपको, तो आपको सेवन डे कोर्स करना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर आप समझ नहीं पाएंगे, आपके अंदर बहुत डाउट्स रहेंगे। omshanti इसके साथ।